नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shivaago.com पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, ये Rose Quartz की बनी हुई मछली है, हल्का सा गुलाबी है ये। Shivaago.com और SHIVAAGO एस्ट्रोलॉजी पर आपको ये जेन्युइन, ऑथेंटिक और लैब सर्टिफाइड मिलेगा, अभिमंत्रित भी मिलेगा आपको। तो इसके क्या Benefits हैं? देखिए, ये क्वार्ट्ज चुकी है, ये Rose Quartz है, तो ये पूरी तरह से ना आपको पूरा चिकना खूबसूरत नहीं मिलेगा। ये कहीं ना कहीं अंदर से ना आपको लगेगा यार कहीं टूटा फूटा तो नहीं है कहीं, क्योंकि ये Original Rose Quartz है। अब इसको स्थापित करने के क्या Benefits हैं ये हम आपको बताने चाह रहे हैं इस वीडियो में। मछली के बारे में आप सब जानते हैं कि भाई मछली जब हम स्थापित करते हैं तो हमारे घर के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। हम जिंदा मछली की बात कर रहे हैं। अब हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता है कि वो ज़िंदा मछली रखे, मेंटेन भी करना पड़ता है। और एक साथ यदि आप नौ के नौ मछलियाँ रखते हैं, अलग-अलग कलर्स के नौ ग्रह के जो प्रतीक होते हैं, तब तो फिर ये सुपर्ब हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा। पर यदि आपको सिर्फ सूर्य का प्रॉब्लम है, सूर्य दोष वगैरह है, या आपका जो सूर्य ग्रह है वो अच्छा नहीं है, तो फिर आप Rose Quartz, चूँकि ये पिंक कलर है <clears throat> तो ये आपको बेनिफिट देगा वहाँ पे। पहली बात तो ये बता दूँ कि इसको स्थापित करने के जो फ़ायदे हैं वो मैं आपको बता दूँ कि किसी भी घर में यदि वास्तु दोष है, वहाँ पे यदि आप मछली स्थापित करते हैं, ये मछली भी स्थापित करते हैं, तो आपके जो वास्तु दोष है वो दूर होते हैं, सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यदि आपके घर में या office में आप इसे पानी के अंदर स्थापित करते हैं तो फिर नकारात्मक ऊर्जा का संचार नहीं होता है। ये नकारात्मक ऊर्जा को आपके office में या घर में आने से रोकती है, तो इसलिए भी आपको स्थापित करना चाहिए। अब चूँकि ये रत्न है, उपरत्न है, तो ये थोड़ा सा महंगा हो-, महंगा पड़ता है, पर इतना ही महंगा नहीं है कि आप इसे, अ, मतलब नहीं रख सकें। उल्टा वो जो ज़िंदा मछलियाँ रखते हैं उससे ज़्यादा ये आपको अफोर्ड, अफोर्डेबल होगा ये। अभी चूँकि ये गुलाबी sphattik है तो ये आपके जो सुर है उसके लिए खास करके काम करेगा। ये पिंक शेड्स में है, कहा तो इसे लव स्टोन भी जाता है। अभी इससे जो निकलने वाली तरंगे हैं वो सीधे मन और भावनाओं को भी प्रे-, प्रेरित करती है, प्रभावित करती है, और इसकी सकारात्मक ऊर्जा से इसके संपर्क में आने वाला व्यक्ति प्रभावित होता है। यदि आपके office में रखा हुआ है पानी के अंदर, तो जो भी आदमी आएगा आपके office में वो ऑटोमेटिक आपसे प्रभावित होगा, उसके मन में आपके प्रति अच्छी अच्छी भावनाओं का विकास होगा। विज्ञान में हार्ट चक्र यानी कि अनाहत चक्र को जागृत करने के लिए इस क्वार्ट्ज का इस्तेमाल किया जाता है। और जिसके पास भी ये रहता है उसके आसपास रहने वाले लोग भी इस ऊर्जा के क्षेत्र में आकर आपसे सम्मोहित हो जाते हैं। ये जहाँ भी स्थापित रहेगा वहाँ पे आत्मबल ही नहीं, नेतृत्व की क्षमता भी बढ़ाता है। ये आपके आत्मबल को तेजी से बढ़ाएगा। सूर्य के समान उनमें तेजी आती है और इसी कारण उनमें नेतृत्व क्षमता भी विकसित होती है। किसी भी क्षेत्र में अगर व्यक्ति में लीडरशिप का गुण हो तो फिर बहुत ऊंचाई तक जाता है। इसलिए जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने जो पढ़ाई का जो डेस्क है, जो टेबल है, वहाँ पे आप पानी में स्थापित कर सकते हैं। सूर्य जिसका बलवान होता है वह उतना ही नरम दिल का और लोगों को प्रेम करने वाला होता है। और अगर सूर्य कमज़ोर है तो फिर आपके अंदर जो प्रेम की जो भावना है वो कम होगी, तो वहाँ पे ये आपकी मदद करेगा। जिन लोगों में एकाग्रता की कमी हो या हमेशा कुछ ना कुछ भ्रम बना रहता है, उन्हें भी अपने घर में अपने टेबल पे स्थापित करना चाहिए। आपका दिमाग तेज होगा, आपकी याददाश्त भी बेहतर रहेगी, आपका लक्ष्य, आप भटकोगे नहीं। सूर्य जब नीच का होता है तो मानसिक समस्याएं बढ़ती है। इसके कारण डिप्रेशन, चिंता, तनाव का बढ़ना तय है। लेकिन यदि आप इसे स्थापित करते हैं, चूँकि सूर्य के लिए है, तो आपके अंदर डिप्रेशन जो है वो नहीं के बराबर आएगा। ये उसको समाप्त करेगा। ये ब्लड रिलेटेड डिजीज़ और आंखों की समस्याओं को भी दूर करता है। पर इसके लिए क्या करना होगा, आप गए, वो पानी में से आपने मछली को निकाला, थोड़ा सा हाथ में पकड़े, थोड़ा पाँच सात मिनट रखें, तो इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है, रखें तो ऑटोमेटिक इसके अंदर की जो पॉजिटिव वेव्स हैं वो आपकी बॉडी ऑब्जर्व करती है। इसके बाद आकर्षण जो है वो बढ़ाएगा, चूँकि ये रोज़ क्वार्ट्ज भी है तो आपके आकर्षण शक्ति को बढ़ाता है। हृदय चक्र को जागृत करके सकारात्मक ऊर्जा का संचार करेगा। इसी यदि रोज रोज़ इसे आप पाँच दस मिनट पकड़ के रखें, पानी में ही सही, आपने पानी में हाथ डाला, थोड़ा सा खेल लिए, तो इसका जो ऑरा है वो आपकी बॉडी ऑब्जर्व करेगी। आपके दाम्पत्य जीवन में खुशहाली लाता है, पति पत्नी के संबंधों में प्रेम का संचार करता है। प्रेमी प्रेमिकाएं यदि दोनों अपने घर में इसे स्थापित करते हैं पानी के अंदर, तो उनका प्रेम संबंध भी मजबूत होता है।
घर के जो आपसी जो लोग हैं उनका भी जो आपसी प्रेम है वो भी बढ़ता चला जाता है। रहा मछली का सवाल, चूँकि हम मछली भी स्थापित करें तो मछली का भी आपको बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। ये मछली जो है वो अच्छे शगुन का प्रतीक होता है। तो बाहर से आने वाले लोग जो हैं उनकी बुरी नज़र जो है वो आपको नहीं लगेगी। ऐसे भी पानी के अंदर होगा तो पानी की अपनी एक गुण क्या होता है, ये बुरी नज़रों को ऑब्जर्व कर लेता है। आप दूसरा जो फ़ायदा आपको देगा वो ये है कि आपको ऑटोमेटिक एक प्रगति जो है, प्रगति आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि मछली जो है, मत्स्य अवतार जो है वो भगवान विष्णु का प्रतीक है। दूसरा, जो ओरिजिनल मछलियाँ होती हैं
जनार्दना विनायकं गुरुवाहनं ब्रह्मा विष्णु महेश्वरान् सरस्वती प्रणम्यादौ सर्वकार्यार्थ सिद्धये।
उससे घर में ची नाम की ऊर्जा आती है। तो इस ऊर्जा का काम होता है आपकी सेहत और आपके धन को बढ़ाना।
हरि ॐ सर्वकार्यार्थ सिद्धये।
तो वो बेनिफिट भी आपको थोड़ा बहुत इससे मिलेगा। आपकी कई परेशानियाँ जो हैं वो ऑटोमेटिक कम हो जाती है।
श्रीमन्महागणाधिपतये नमः।
तो इतने सारे बेनिफिट्स हैं यदि आप Rose Quartz की मछली अपने घर में स्थापित करते हैं। और यदि आपने सारे ग्रहों के जो मछलियाँ स्थापित कर ली फिर तो नथिंग लाइक इट, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट दीजिए और हम चाहेंगे कि आप हमारे वीडियो को शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारे वीडियो पहुँचे। धन्यवाद। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।